Hello friends, Tiwari vegetarian Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मूंग दाल की बहुत ही हेल्दी हांडवो की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत टेस्टी होते हैं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए हम यहाँ पे एक कप मूंग की दाल लेंगे। इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। अब हम इसे भिगो करके दो से तीन घंटे के लिए रख देंगे। ये देखिए तीन घंटे हो गए हैं, दाल अच्छे से फूल गई है। इसके पानी को निकाल देंगे। अब हम इसे मिक्सर जार में डालेंगे। आठ लहसुन की कली लेंगे, एक इंच अदरक का टुकड़ा लेंगे, दो हरी मिर्च लेंगे, इसमें डाल देंगे। अब हम इसमें चार चम्मच दही डालेंगे। बाद में ज़रूरत पड़े तो दही इसमें आप और डाल सकते हैं। अब हम इसे बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। ये देखिए इस तरीके से पीस लें। अब हम इसमें सूजी मिलाएंगे चार चम्मच, आधा चम्मच हल्दी पाउडर मिलाएंगे, एक चम्मच नमक मिलाएंगे, नमक स्वाद अनुसार मिलाएं, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर मिलाएंगे। मिक्स करेंगे इसे अच्छे से। अब इसमें आधा कप ग्रेट किया हुआ पत्ता गोभी डालेंगे, आधा कप ग्रेट किया हुआ गाजर डालेंगे, आधा कप बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, एक मीडियम साइज का प्याज है ये। अब हम इसमें एक चौथाई कप मटर डालेंगे, आधा कप बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च डालेंगे, आधा कप स्वीट कॉर्न डालेंगे, एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। मिक्स करेंगे सारी चीज़ों को अच्छे से। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। बैटर थोड़ा गाढ़ा लग रहा है। अब हम इसमें दही मिलाएंगे, पाँच चम्मच दही डालेंगे इसमें। अच्छे से मिक्स करेंगे इसे। देखिए बैटर की थिकनेस इतनी रखें। बैटर तैयार है। अब इसे दो पार्ट में कर लेंगे। अब हम इसमें इनो मिलाएंगे। एक चम्मच इनो डालेंगे इसमें। इसे बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। अब पैन में दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे।
अच्छे से फैला लेंगे तेल को पैन में। आधा चम्मच राई डालेंगे। एक चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे। कुछ करी पत्ते डालेंगे। एक चौथाई चम्मच हींग डालेंगे। थोड़ी देर के लिए इसे भून लेंगे अच्छे से। अब हम इसमें बैटर डालेंगे। अच्छे से फैला देंगे बैटर को। अब हम इसमें लंबे साइज़ में कटे हुए बीटरूट डालेंगे। अब इसे ढककर धीमी आंच पे पाँच मिनट तक पकने देंगे। बिल्कुल धीमी आंच रखें। पाँच मिनट हो गया है, नीचे की तरफ से अच्छे से सिक गया है। अब इसे हम पलट देंगे, बिल्कुल ध्यान से पलटें इसे। ये देखिए नीचे की तरफ से अच्छे से सिक गया है, बहुत ही क्रिस्पी सिका है। अब वापस पैन में हम दो से तीन चम्मच तेल और डालेंगे। आधा चम्मच राई डालेंगे। एक चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे। थोड़ी देर के लिए भून लेंगे इसे अच्छे से। अब हम हांडो को इसमें डाल देंगे पैन में, बिल्कुल ध्यान से डालें इसे। अब इसे धीमी आंच पर ढककर पाँच मिनट तक पकने देंगे, बिल्कुल धीमी आंच रखें। पाँच मिनट हो गया है, इसे चेक कर लेंगे। ये देखिए हांडो बनकर तैयार है, अच्छे से सिक गया है ये। इसे प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए बहुत ही हेल्दी हांडो बनकर तैयार है। आप इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट्स बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं रेसिपी आपको कैसी लगी। इसे हरे धनिया की चटनी के साथ सर्व करें। Thank you for watching.